तो तीस हजार किलोमीटर की यात्रा सौ दूनों में ये अपने आप में सरचक्राने वाली बात है ऐसा कई बार हुआ उस यात्रा के दौरान जहां किसी वी वेक्ती के लिए बाइक चलाना काफी मुश्किल होता है वहाँ 65 साल के इंसान के लिए तो ये भूली जाए एक घटना है जिसना मुझे हिला कर रख दिया सद्गुरू को अबुदावी से दुबई बाइक चला कर जाना था दुबई और अबुदावी में अधिकतर लोग दुबहर को बाहर नहीं निकलते और अगर निकलते भी हैं तो अपने यर कंडिशनर कार में बाहर दूप में बाइक चलाना तो भूल जाएगा वहाँ एक और कारेक्रम था जिसके लिए तीन घंटे और घूम कर जाना था और एगिस्तान में कुल छे घंटे ड्राइब करना था जब हम लोग निकले तब तापमान 40 के ऊपर था और जब हम रोड पर आये तो हमने देखा कि वहाँ कोई भी दूसरी मोटर साइकल नहीं थे बस सद्गुरू अकेले बाइक चला रहे थे जब वी जाकेट पहन कर चला रहे थे 70-80 किलोमीटर के बाद ये बहुत गर्म हो गई ऐसा सिर्फ मौसम के कारण नहीं हुआ ऐसा गर्म हवा के कारण हुआ जो की इंजन से बाहर आ रहे थे एक समय पर मुझे लगता है ये तापमान आसानी से 45 के ऊपर था और ये गर्म हवा जो लगातार उनको जखजोर रही थी रोड से गर्मी निकल रही थी तो हमने उनसे पूछा सद्गुरू क्या हम आगे जाने से पहले कुछ देर रुख जाएं और वे बोले लोग हमारा इंतजार कर रहे हैं हमें उना इंतजार में ना रखकर चलते रहना चाहिए कुछ मिनिट बाद हमने फिर पूछा क्या हम कम से कम पांच मिनिट के लिए रुख जाएं ताकि वे पानी पी सकें सद्गुरू बड़े बेमन से रुखे और फिर जब हमने देखा कि हम लोग रेकिस्तान में है और उदर कोई भी ऐसी जगे नहीं है जहां सद्गुरू को थोड़ी च्छाओं मिल सके हमें खुजने पर बस एक जुका हुआ पेड मिला जो कि वहां था ये मॉटर साइकल को स्पेड के नीचे पार्प करके वहां कुछ मिनिट के लिए खड़े रहे सीट बहुत गरम और ये बैट नहीं पा रहा हूँ और बस कुछी मिनिटों में सद्गुरू मॉटर साइकल पर बापस बैट गए और चलते रहे उन्होंने अपनी जैकेट उतारनी चाही पर जैसे ही उन्होंने जैकेट उतारी उन्हें हवा के काफी ज़ादा धक्के लगना शुरू हो गए उनकी छाती पर तो वो भी कुछ देर बाद काफी तक की देने लगा और पूरी तरह ठका देने वाला था। रास्ते में एक अविनेत्री जो हमसे इंडोनेशिया से जुड़ी सद्गुरू के साथ बाइक पर राइड करने के लिए। विकार से उतरी, अपना हेलमेट लगाया और सद्गुरू के साथ मोटर साइकल पर बैट गई। हम कार में हैं, ठीक उनके बगल में और वो इशारा करने लगी। प्लीस रोकिये, मैं ये नहीं कर सकते, मैं ये और नहीं कर सकते। वे हमें इशारा कर रही थे, बस इसे यहीं रोक दीजे, मैं इसे और ज़्यादा नहीं कर सकते। तब हम रोड की किनारिया करें। सिर्फ ये जानकर कि ये सफर अब तक कितना कठिन रहा है, मेरे लिए सिर्फ ये 20 मिनिट काटने मुश्किल थे। और उन्होंने बाइक से अपना दुबई तक का सिफर जारी रखा। वे बाइक चला रहे थे और बाहर बहुत गर्मी थी और हम सद्गुरु को हाथ पर सीधे करते हुए देखाये थे। क्योंकि उन्हें पता था कि उनका शरी डिहाइड्रेट हो रहा है। इसलिए वो इसे ऐसा रखना जाते थे कि वो क्रांप ना हो। और एक समय पर फोन का GPS भी गर्मी के कारण पंधा हो गया। लगबग 6 घंटे बैक चलाने के बाद आखिर का सद्गुरु दुबई पहुँचे। पर फिर ट्राफिक लग गया। ट्राफिक के कारण बैक से बहुत जादा गर्मी निकलने लगी। जो सीधे उनकी चाती और जांक पर लग रही थी। इसलिए जब लाल सिगनल हुआ तो वो बाइक पर बैट भी नहीं पा रहे थे। वे बाइक से उत्रे और थोड़ी देर हटकर खड़े हो गये। वो भरे ट्राफिक के बीच रोड़ पर खड़े थे ताकि बाइक से निकलने वाली गर्म हवा से बच सके। फिर जब भरा सिगनल हुआ वो बाइक पर बैट गए। और फिर वे होटल गए जहां हमने बेस्मेंट में गाड़ी खड़ी की। हमने उन्हें फिर से पानी दिया लेकिन इस बार उनके शरीर में पानी की कई ज़ादा करनी थी। वे अपने उपर पानी डाल रहे थे ताकि खुद को ठंडा कर सके। जिससे उनकी आधी टी-शट गेली हो गई। फिर वे कमरे में गए और वहां विस्तर पर जाकर गिर पड़े और हम उनकी मदद करने की कोशिच कर रहे थे। मैं ये देख रहा था कि क्या हम उनके जूते उतार सकते हैं और मैंने गलती से उनके पाउं का कड़ा छो लिया। और इसने पूरी तरह से मेरी उंगली जला थी। अगर वो धातू का इतना सा टुकड़ा इतना गरम था तो वे खुद किन तकलीफों से गुजर कर यहां पहुँचे होंगे। और उन्हें कितनी ज़्यादा तकलीफ हो रही है। पंदरा मिनिट में हमें अगले कारकरम के लिए निकलना था और मैं उन्हें यह नहीं बोल पा रहा था कि सद्गुरू हमें अगले कारकरम के लिए निकलना है। कुछ ही मिनटों में सद्धगुरू रूम से बाहर आए, उन्होंने अपना हेलमेट लगाया, मॉटर सैकल पर बैटे और हम लोग अगले कारकरम के लिए निकले। और उस कारकरम में किसी को ये एहसास तक नहीं था कि उन पर क्या गुजरी है। वे कैसे यहां तक पहुँचे, उनकी टी-शेट अब भी थोड़ी से गेली थे। उन्हें अपनी टी-शेट बदलने का भी मौका नहीं मिला, ये इवेंट्स जो एक के बाद एक थे, वे लगातार तीन घंटे तक चलते रहे। और उसके बाद हमने कुछ इंटर्व्यूज भी रखे थे तो जब तक ये सब खत्म हो पाता है, वे वापस रूम में जा पाता है, ताकि वे मिनिट भर सांस ले सके, या कुछ खा सके, तब तक आधी रात हो चुके थे।